नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज हम आपको बताएंगे मिथुन संक्रांति के बारे में। मिथुन संक्रांति क्या होती है और बहुत से लोगों ने तो मकर संक्रांति सुना होता है, लेकिन मिथुन संक्रांति क्या होती है इसके बारे में आप बता आपको आज हम बताएंगे। दोस्तों मिथुन संक्रांति जो होती है ये जब सूर्यदेव मिथुन राशि में प्रवेश करते हैं तो इसको मिथुन संक्रांति कहा जाता है। और इस बार अभी मिथुन संक्रांति जो होगी वो 15 जून 2023 की शाम को छः बजकर सात मिनट तक सूर्यदेव मिथुन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। सूर्य का एक राशि से दूसरी राशि में गोचर करना ही संक्रांति कहलाता है। और मिथुन संक्रांति और ज्योतिष से इसका क्या संबंध है तो इसके बारे में आपको बताएंगे। मिथुन संक्रांति को एक रज नाम का पर्व होता है, उसको कहा जाता है। मिथुन संक्रांति के दौरान पुष्य और नक्ष श्लेषा नक्षत्र रहेंगे। और मिथुन राशि में मृगशिरा नक्षत्र के दो चरण आते हैं और इसके अलावा आर्द्रा पुनर्वसु के तीन चरण रहते हैं। उड़ीसा में मिथुन संक्रांति का महत्व माना जाता है। इस दिन भगवान सूर्य से अच्छी फसल के लिए बारिश की मनोकामना करते हैं। इस दिन से सभी नक्षत्रों में राशियों की दशा भी बदल जाएगी। इस बदलाव को बड़ा माना जाता है। और देश दुनिया में इस संक्रांति का क्या असर होगा। सूर्य जब कृतिका नक्षत्र से रोहिणी नक्षत्र में आते हैं तो बारिश की संभावना बनती है। रोहिणी से अब मृगशिरा में प्रवेश करेंगे तो गर्मी थोड़ी सी कम हो जाती है। मिथुन संक मिथुन संक्रांति के बाद से ही वर्षा ऋतु की विधिवत रूप से शुरुआत हो जाती है। ज्योतिषियों के अनुसार मिथुन संक्रांति के दौरान वायरल संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है, इसलिए सेहत का ध्यान रखना ज़रूरी होता है। पशु पक्षियों के लिए ये संक्रांति अच्छी मानी गई है। इस बार की जो संक्रांति है वो अच्छी बारिश के संकेत संकेत मिल रहे हैं। वस्तुओं का मूल्य भी सामान्य रहने वाला है। अनाज भंडारण में वृद्धि होगी। लोगों के जीवन में धन और समृद्धि बढ़ने की संभावना है। लोगों को सेहत का लाभ होगा और दो राष्ट्रों के बीच संबंध भी अच्छे होने की उम्मीद है। तो दोस्तों ये मिथुन संक्रांति जो होती है एक बेहद ही खास मानी गई है।
और जिनका कुंडली में सूर्य अगर अच्छा प्रभाव नहीं दे रहा, अच्छा फल नहीं दे रहा, तो वह मिथुन संक्रांति के दिन सूर्य देव के कुछ दान वगैरह कर सकते हैं, जैसे कि गुड़, गेहूं आदि का दान कर सकते हैं, तो इससे उनको ज़रूर कुछ लाभ होगा। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिएगा और हमारे साथ बने रहिए। मिलते हैं अगले इसी वीडियो पर, तब तक के लिए धन्यवाद।